सीएजी विनोद राय ने एक बार फिर सरकार को आड़े हाथों लिया है और इस बार इसके लिए उन्होंने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी को चुना। विनोद राय ने कहा है कि सरकार सिर्फ़ यही चाहती है कि सीएजी उसके खातों का हिसाब किताब देखे, यानी अकाउंटेंट बना रहे। सीएजी के इस तंज के जवाब में दिग्विजय सिंह बोले हैं कि सीएजी ऑडिट नहीं करेंगे तो क्या पीएम बनेंगे?
सीएजी विनोद राय और केंद्र सरकार में एक बार फिर ठन गई है। दरअसल हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में लेक्चर देते हुए सीएजी ने कहा कि हमें सलाह दी जाती है कि ऑडिटिंग पॉलिसी निर्माण पर कोई सवाल ना उठाएँ, लेकिन हमारे मन में ये सवाल लगातार उठता है कि चाहे वो संसद हो या आम जनता, क्या वे हमसे केवल ऐसा लोक परीक्षक होने की उम्मीद करते हैं जो सरकार के खर्च का केवल गुणा भाग ही करता रहे। विनोद राय का बयान सुनते ही कांग्रेसी खेमे में बुरी तरह खलबली मच गई। दिग्विजय सिंह बयान पर बिफर गए और कह दिया कि विनोद राय अकाउंटेंट नहीं तो क्या पीएम बनेंगे।
तो और अकाउंटेंट नहीं तो और क्या होंगे वो? क्या बनना चाहते हैं? प्राइम मिनिस्टर बनना चाहते हैं।
जबकि सत्यव्रत चतुर्वेदी के मुताबिक सरकार सीएजी के आचरण को देखेगी और उस हिसाब से ही कदम लेगी।
सरकार इस बारे में उनके कथन और उनके विचारों के बारे में अध्ययन करेगी और उस पर क्या आवश्यक करना है वो कार्रवाई करेगी।
वहीं सीएजी के ताजा आरोप के बाद विपक्षी दलों ने सरकार की घेराबंदी शुरू कर दी है।
The fact that the government has raised objections to audit of policy, that itself was wrong. I mean, so I think there the government is on the wrong side.
सीएजी विनोद राय और सरकार के बीच तकरार कोई नई नहीं है। इससे पहले भी दोनों कई बार उलझ चुके हैं, लेकिन ताजा मामले में सरकार की तरफ से कोई औपचारिक बयान अभी तक नहीं आया है।